इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, Delhi में जो DTC bus रोजाना लाखों लोगों को अपने गंतव्य तक पहुंचने में मदद करती है, उसमें एक लड़की का डांस करना इतना महंगा पड़ जाएगा, ये बस के ड्राइवर और कंडक्टर ने सोचा भी नहीं होगा। इन दिनों एक DTC bus में लड़की का dance video तेजी से viral हो रहा है, जिसके कारण उस बस के ड्राइवर और कंडक्टर को निलंबित कर दिया गया है। आइए जानते हैं इस पूरे मामले के बारे में। बताया जा रहा है कि मामला 12 जुलाई का है, जब एक डीटीएस बस जनकपुरी से सटे हरिनगर डिपो पर थी। उस दौरान खाली खड़ी बस में एक लड़की ने पहले बस के मार्शल के सामने सपना चौधरी के गाने पर डांस किया और इस दौरान ये मार्शल पूरे समय लड़की को देखकर मुस्कुराता रहा। इसके बाद बारी आई बस के ड्राइवर और कंडक्टर की। इस लड़की ने उनके सामने भी उसी गाने पर डांस किया और ये दोनों मूक दर्शक बने टिकटॉक वीडियो का हिस्सा बन गए। लड़की के डांस का यही वीडियो जब viral होना शुरू हुआ तो बात DTC के अधिकारियों तक जा पहुंची और इसके लिए एक जांच कमेटी भी बनाई गई। जांच कमेटी ने पाया कि ये वीडियो 12 जुलाई को जनकपुरी में बनाया गया था। सरकारी बस में इस तरह का वीडियो बनता रहा और बस के ड्राइवर और कंडक्टर इसका हिस्सा बने और इसी कारण कमेटी ने दोनों पर कार्रवाई करते हुए इन्हें कारण बताओ नोटिस भेजकर सस्पेंड कर दिया और मार्शल को सिविल डिफेंस ऑफिस भेज दिया गया है। गौरतलब है कि लड़की ने सिर्फ बस के अंदर ही नहीं, बस के बाहर भी मार्शल के साथ वीडियो बनाया है। बताया जा रहा है कि तीनों आरोपियों पर सरकारी संपत्ति का दुरुपयोग करने, बिना इजाजत उस पर शूटिंग करने, ड्यूटी पर रहते उससे लापरवाही करने और सार्वजनिक यातायात के साधन की छवि धूमिल करने का आरोप लगा है और इसी के तहत इन पर कार्रवाई की गई है। इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप, फेसबुक पर शेयर जरूर करें। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि आपको मिल सके हमारे हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले। धन्यवाद।